हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर अश्विनी बस्सन आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने Disbudding का केस लेके आया हूं, जिसको हम सींग निकालना, सींग रेंदना और सींग सेकना भी बोलते हैं, जो हम बछिया में करते हैं, जिसकी उम्र दो वीक से पाँच वीक तक रहती है। इस वीडियो में मैं सींग caustic Method से निकालूंगा, जिसमें हम Potassium Hydroxide की टैबलेट यूज़ करते हैं, जो कि बड़ा ही आसान और सिंपल मेथड है। हर आदमी, हर डेयरी फार्मर इसको घर में यूज़ कर करके अपनी बछिया के सींग निकाल सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, ज़रूरी रहता है कि आपको वो जगह आइडेंटिफाई करनी है ताकि दवाई अच्छी जगह लगे और आपकी बछिया के सींग पूरी तरह से निकल सकें। इसमें आप बेहोशी की दवाई यूज़ कर सकते हैं और अगर आप ना भी करना चाहें तभी भी आप अपनी बछिया के सींग निकाल सकते हैं, जैसे कि मैं इसमें वीडियो में आपको बताऊंगा। आपको एनिमल को प्रॉपरली रिस्टेन कर ला, कर लेना है, जैसे कि मैंने इसकी चारों टांगें अच्छी तरह बांध ली हैं ताकि जब मैं इसके सींग निकालूं तो ये अपनी टांगें सर तक ना पहुंचाए और इसको इंजरी ना हो। उसके बाद आपने सीज़र के साथ, कैंची के साथ दोनों लेफ़्ट साइड और राइट साइड के बाल जो हैं वो उतार लेने हैं, अच्छी तरह उनको क्लिप कर लेना है। एक एक सेंटीमीटर बड के इर्द गिर्द आपने बाल उतारने हैं ताकि आपको जो बड है वो प्रॉपरली दिखे। जब आप बड़े बाल उतार लेंगे उसके बाद आपने ब्लेड का यूज़ करना है, जैसे कि मैं वीडियो में कर रहा हूँ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं तो ट्रेंड हूँ, मैं हाथ से ब्लेड चला रहा हूँ, आप सेफ्टी का यूज़ कीजिए ताकि इसको कट ना लगे और ब्लीडिंग ना हो। जब आप छोटे-छोटे बाल उतार लेंगे, आप वीडियो में देख सकते हैं आपको ब्लैक कलर का एक स्ट्रक्चर दिख रहा है जो कि प्रोमिनेंट है, वही बड है, वही साइट है जहां पे आपने दवाई लगानी है। नॉर्मली जो स्टूडेंट हैं, जो वेटनरी पास आउट हैं और जो पैरावेट हैं फील्ड में यहीं पे गलती करते हैं कि उनको बड आइडेंटिफाई नहीं होता है, वो दवाई गलत जगह पे लगा देते हैं, जिसकी वजह से सींग दोबारा से वापस आ जाते हैं और फील्ड में जो आपका फेथ है फार्मर के प्रति वो कम हो जाता है, फार्मर परेशान हो जाता है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरी वीडियो को बार-बार देखिए और आप फील्ड में प्रैक्टिस कीजिए बड फील करने में। जैसे कि मैं अभी उंगलियों से उस बड को फील कर रहा हूं, आप भी ऐसा कीजिए, क्योंकि यही मेन पार्ट है जहां पे आपने दवाई लगानी है और आपके जो बछिया के सींग हैं वो प्रॉपरली निकलेंगे, पूरी तरह से निकलेंगे और कभी भी वापस नहीं आएंगे। वीडियो में आगे आप देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आपने Potassium Hydroxide की टैबलेट को रब करना है बड वाली जगह पे, गोल गोल घुमाना है उसको, और जितना पाँच रुपये का सिक्का होता है उतने डायमीटर का ही आपने दवाई लगानी है।
मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, आपने जब दवाई लगानी है उसको आपने पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है दोनों जगह को। उसका फ़ायदा ये रहता है कि जो ऊपर वाली लेयर होती है वो गल जाती है और जब आप पाँच मिनट के बाद आर्टरी फोर्सेप से उसको उतारते हैं वो आसानी से उतरती है। मेरी एक और रिक्वेस्ट है आपसे कि Potassium Hydroxide की टैबलेट को आप कभी भी हाथ में मत पकड़िए, क्योंकि वो आप, आपका हाथ जला देगी। जब भी आप सींग निकालिए आप किसी फोर्सेप के साथ उसको रब कीजिए ऊपर। Potassium Hydroxide की टैबलेट को आप हवा में मत हवा में मत रखिए, क्योंकि वो हाइग्रोस्कोपिक होती है और वो जल्दी पिघल जाती है। आप देखिए, अब मैं आर्टरी फोर्सेप के साथ ऊपर वाली लेयर को आसानी से उतार रहा हूँ और वो आसानी से उतर भी रही है। इस जगह पे आपने मेन फोकस करना है। कुछ लोग जल्दबाजी कर लेते हैं और थोड़ी सी लेयर उतारते हैं और वो सोचते हैं सिंग जो है वो पूरी तरह से निकल गए हैं। ऐसा नहीं होता है। आपको वीडियो बार बार देखो इसको, आप देखिए जब मैं इसको रब कर रहा हूँ नीचे से वाइट लेयर दिख रही है, वो आपने तब तक रब करते रहना है जब तक नीचे आपको ब्लड वेसल ब्लू कलर की ना दिखे। वो एक इंडिकेशन रहती है कि आपकी जो बड है वो पूरी तरह से निकल चुका है। अब आप अगर आपने और रब किया तो वहाँ से ब्लीडिंग होगी, जिसको रोक पाना बड़ा ही मुश्किल है। जैसे कि आप देखो, मैंने राइट साइड में पहले किया, अब मैं लेफ़्ट साइड में कर रहा हूँ। ऐसे आपने दोनों साइड में करना है और गोल गोल इसको घुमाना है। अब आप देखिए दोनों साइड से मैंने ऊपर वाली लेयर उतार दी है और नीचे मुझे ब्लड वेसल दिख रही हैं। अब मैंने स्टॉप कर देना है और उसके बाद मुझे पोटेशियम परमैंगनेट का जो पाउडर है वो दोनों साइड पे लगाना है, या आप नेगासेंट पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों कॉटराइजेशन और हीलिंग में मदद करते हैं। उसके बाद आप जानवर को पेन किलर और एंटीबायोटिक दे सकते हैं पोस्ट ऑपरेटिव केयर के लिए। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, आप उसके बाद जानवर की दोनों पीछे वाली टांगों को एक फीट गैप देके बांध दीजिए ताकि उसकी टांगें सर तक ना पहुंचे और उसको कोई इंजरी ना हो। जानवर को आप खुले में बांधिए ताकि वो दीवार के साथ सर को ना रगड़े, क्योंकि अगर ऐसा वो करेगा तो वहाँ से ब्लीडिंग होगी, जिसको रोक पाना बड़ा ही मुश्किल होता है। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, लास्ट में आप एक बार फिर से चेक कीजिए कि जो आपने साइड पे Potassium Hydroxide की टैबलेट लगा के Disbudding किया वहाँ से कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो रही। अगर नहीं हो रही है तो आपका जो ट्रीटमेंट है वो सक्सेसफुल है। आपने जो सिंग निकाले हैं वो प्रॉपरली निकाले हैं, एनिमल को कोई डैमेज नहीं हुआ। ये बड़ा ही सिंपल और ईजी Method है। इसमें मैं आपको और बताऊंगा कि इसी घर में मैंने दो बछिया के पहले भी सींग निकाले थे। जैसे ये बछिया है, इसको मैंने सींग निकाले थे, आज इसकी उम्र तीन साल है, इसमें सींग दोबारा नहीं आए हैं। और ये एक गाय है इनके पास, आप देख सकते हैं इसके भी सींग दोबारा नहीं आए हैं। ये मैंने इसलिए बताया आपको कि आपको पता लगे कि ये जो मेथड होता है, कॉस्टिक मेथड है, ये बड़ा ही आसान और सिंपल मेथड है। इसमें अगर इसको सही तरीके से किया जाए, सही टाइम पे किया जाए, तो आपकी जानवर के जो दोबारा सींग है वो कभी वापस नहीं आएंगे और आपका ट्रीटमेंट सक्सेसफुल होगा, आपकी फील्ड में रेपुटेशन बढ़ेगी और आपका जो बिलीव है ओनर के प्रति वो भी बढ़ेगा। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और लोगों को भी इसकी हेल्प मिल सके। Thank you.